जैसे लोकेस कनगराज ने केथी और विकरम को मिला कर बनाया है लोकेस सिनमेटिक यूनिवर्स तो क्या फिर अजे देवगन की फिल्म भोला के लिए भी अलग से भोला सिनमेटिक यूनिवर्स बनेगा तो इसका मतलब भोला भी किसी सिनमेटिक यूनिवर्स का पार्ट होगा ही क्योंकि भोला मूवी में वो सारे केरेक्टरस हैं जो कि केथी में थे यहां तक कि विकरम मूवी का रोलेक्स तो याद है न आपको तो अगर कुछ एनलिसिस की माने तो अभिशेग बच्चन हमें भोला में रोलेक्स का रोल करते हुँ दिखेंगे जो कि साफ इसारा करते हैं कि आजे देवगन भी अपना खुद का सिनमेटिक यूनिवर्स बना सकते हैं